और आप तो हमारे मान हो और फेमस है, जाट मरा तब जानियो जब तेरहवीं हो जाए, और जाटा की यारी सब तै प्यारी। ना जाने क्यों कहा करें कि जाट रे जाट 16 दूनी 8। करना दोस्त है कंधे पे बैठ के घूमण जा रहा है तो जाट बोला बड़ा भी सके के। जाट मरा तब जानियो जब तेरहवीं हो जाए। आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी कहावतें क्यों प्रसिद्ध हैं। एक बात को ध्यान से समझ लीजिए, जैसे पंजाब में रहने वाला पंजाबी, राजस्थान में राजस्थानी, गुजरात में गुजराती, बिहार में बिहारी, वैसे ही हरियाणा में रहने वाला व्यक्ति हरियाणवी। और हर हरियाणवी जाट नहीं होता। हरियाणा में तो बहुत सारी कौम रहती हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पंडित, ठाकुर, बहुत सारे लोग हरियाणा में रहते हैं। लेकिन जाट एक ऐसी कौम है जो केवल हरियाणा में नहीं, पूरे भारतवर्ष में बल्कि पूरे विश्व में पाई जाती है। लेकिन जैसे ही कोई हरियाणवी बोलता है तो कहते हैं जाट है। वो ये जानना ही नहीं चाहते कि हरियाणवी और जाट दोनों अलग अलग चीज़ है। दोस्तों, जब मैंने बिहार, वेस्ट बंगाल और मारवाड़ियों के ऊपर वीडियो बनाई तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि सर जाट के ऊपर वीडियो बनाओ, बड़ा मजा आएगा। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि पूरे विश्व में कौन-कौन जाट के बारे में क्या कहता है और जाटों ने कितनी उपलब्धियां हासिल की हैं, तब आपको पता लगेगा जाट रे जाट 16 दूनी 8 क्यों होता है। हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि दिल्ली के चारों तरफ जाट एक ऐसी कौम बसती है जिसकी वजह से दिल्ली सुरक्षित है, क्योंकि ये बहुत बहादुर, पराक्रमी और वीर्यवान होते हैं। और श्री मना मदन मोहन मालवीय ने कहा था कि जाट भारत की रीढ़ की हड्डी है, क्योंकि ये देश के प्रति समर्पित, आशावादी और बलवान व्यक्ति हैं और देश की सुरक्षा की रीढ़ की हड्डी इन्हें माना जाता है। ब्रिटिश राज्य में युद्ध के दौरान जाटों के सामने अंग्रेजों ने घुटने टेक दिए थे और भारतीय फौज में भी jatt regiment सबसे पुरानी और सबसे ज्यादा ताकतवर रेजिमेंट कहलाती है। और डॉक्टर रीसले ने तो यहां तक कह दिया कि जाट अगर बिगड़ जाए तो भगवान के काबू में भी नहीं आता। और मोहम्मद गौरी ने पंजाब पर कब्जा करने के लिए अपने कमांडर को पंजाब में तैनात कर दिया, लेकिन वहां के जटों ने उसकी गर्दन को काट कर रख लिया और कई हजार अशरफियों के बदले उसकी गर्दन को मोहम्मद गौरी को लौटाया। मोहम्मद गौरी ने एक बात और कही कि जाटों को ना दोस्ती करके कुछ भी उनसे लिया जा सकता है, लेकिन यदि हमने धोखाधड़ी की और उनके हत्थे चढ़ गए तो आपका नामो निशान मिटा देंगे। और मोहम्मद अब्दाली ने तो ये भी कह दिया कि जितनी बार मैंने भारत पर कब्जा करने के लिए आक्रमण किया, उतनी बार दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और यूपी के जाटों ने मुझे धूल चटा दी। तो अब जान लेते हैं वो गुण जिसकी वजह से कहा जाता है कि जाट बिल्कुल हटके होते हैं। वो क्या है? रिस्पेक्ट वुमेन, महिलाओं का बहुत सम्मान करते हैं। आप कहीं भी चले जाओ, अगर कोई महिला के लिए मिल जाए ना और जाट उसे मिल जाए तो पूछ जाएगा, अरे बहन जी कहाँ जाना है, लो अगर कोई दिक्कत हो तो अपना घर ही छोड़ आऊँ। डेडिकेटेडली ब्रदरहुड और bhaichara सब तक प्यारा। जाट ये कहते हैं भाई हमारा bhaichara है ना, इसके आगे तक किसी चीज़ की नहीं चलती।
क्या करें, जब मारे गांव की छोरी कदे दूसरे गांव में ब्याह रखी हो ना, उस गांव का कोई भी आदमी मिल जाए उसका सम्मान करते हैं, ब्रदरहुड करते हैं, उसका बड़ा सम्मान करते हैं। कहते हैं अरे भाई साहब, अरे आप कौन से गांव से हो, उस गांव में तो हमारी बहन ब्याह रखी है, आप तो हमारे मान हो गए, आप तो हमारे पूजनीय हो गए। तो रिस्पेक्ट करना और ब्रदरहुड के लिए बहुत डेडिकेटेड होते हैं और दोस्ती के लिए जान देने के अलावा जान लेने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। ये भी तो जाट कहा करें कि दोस्तां की खातिर हम जान दे भी सकें और जान ले भी सकें। और एक यूनिकनेस उनके अंदर होती है, वो होती है mind blowing sense of humour. बड़े से बड़ी समस्या को भी ना मज़ेदार बना देते हैं, बिल्कुल लाइट माहौल कर देते हैं। वो एक आदमी की अर्थी जा रही थी, एक जाट ने पूछा अरे ये मर गया के? तो दूसरे जाट ने पता क्या रिप्लाई दिया, ना घूमण जा रहा है। और ऐसी एक जाट का ना हाथ टूट गया, तो जब हाथ टूटे हुए प्लस्तर था तो दूसरे एक व्यक्ति ने कहा अरे भाई साहब टूट गया के, करना फैशन है और आड़ा उड़ा हल्ला है, ये तो रोक रखा है। और जाटों का सेंस ऑफ ह्यूमर ना कहीं भी कॉमेडी कर देता है। एक जाट अपने बेटे को ना नाई की दुकान पर ले गया बाल कटवाने, तो नाई ने पूछा कटवाने हैं क्या, कहते क्यों बढ़ा भी सके के, बढ़ा ना सके तो काट दे। और देखो जाटों का स्ट्रेट फॉरवर्डनेस कैसी होती है, सोचते नहीं है कि बोला क्या है, बोल देते हैं। वो एक शादी में लड़की जो थी ना वो गोरी थी और लड़का काला था, तो देखते लो अरे भाई आड़े क्या हो रहा है, बतासे तो मकोड़े ही खा रहे हैं। वो कहते हैं ना कि जाटा की यारी सबसे प्यारी। जाट कहते हैं कहीं भी कदे कोई दिक्कत हो ना तो फ़ायदा नुकसान हम नहीं देखते, दोस्तों के लिए जान दे भी सकें जान ले भी सकें, नुकसान हो जाए व्यापार बंद हो जाए खड़े रहेंगे तेरे यार, चाहे बंद करना पड़ जाए व्यापार। जाट जो कौम है ना वो सच्ची देशभक्त होती है। हमारे देश के जल सेना, स्थल सेना या वायु सेना में हर जाट के घर से एक ना एक जवान जरूर मिलेगा। और एक बात कहते हैं कि जाट रे जाट 16 दुनिया 8, ये बिल्कुल गलत है। वो हिसाब किताब में भी तेज होते हैं, लेकिन जहाँ हिसाब किताब और प्यार मोहब्बत हो तो वो प्यार मोहब्बत के लिए डेडिकेटेड होते हैं। और आज हमारे देश के हर क्षेत्र में जाटों ने अपना परचम लहराया है, चाहे बॉलीवुड हो, स्पोर्ट्स हो, बिजनेस हो, इंडस्ट्री हो, सिंगर्स हो, सभी जगह जाटों ने अपना परचम लहराया है। जैसे बॉलीवुड में बहुत सारे स्टार बड़े फेमस हैं, धर्मेंद्र, सनी देओल, बॉबी देओल, दर्शन कुमार गंडास, मेघना सिंह, तापसी पन्नू, जिमी शेरगिल, चौधरी सुशांत सिंह, दारा सिंह, बिंदु दारा सिंह, पूनम ढिल्लो और बहुत सारे ऐसे प्रचलित बॉलीवुड एक्टर हैं। यहाँ तक कि राजनीति में भी जाटों ने अपना परचम लहराया है, जैसे चौधरी चरण सिंह हमारे देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, चौधरी साहब सिंह वर्मा, वसुंधरा राजे सिंधिया एक फेमस जाटनी है, बंसी लाल, भजन लाल, ओम प्रकाश चौटाला, भूपेंद्र सिंह हुड्डा और सरदार गुरनाम सिंह पंजाब के जट हैं। और खेल के क्षेत्र में संग्राम सिंह, रवि दहिया, सुशील कुमार, विजेंद्र सिंह, बजरंग पुनिया, गीता सिंह फोगाट, बबीता सिंह फोगाट, ये वो सारे प्लेयर हैं जिन्होंने भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन किया है। और यही बात मैं बिजनेस एंड एजुकेशन में करूं तो सुधीर चौधरी, अरिंदम चौधरी, जेसी चौधरी आकाश इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर, केपी सिंह डीएलएफ के डायरेक्टर, समीर गहलोत इंडिया बुल्स के डायरेक्टर और बहुत सारे फेमस आर्टिस्ट भी हुए हैं जैसे सपना चौधरी, दिलेर खैरिया, गुलजार चन्नीवाला। और आज जाट चाहे वो पंजाब, हरियाणा या भारत के किसी भी राज्य में हो, उन्होंने बिजनेस में भी महान उपलब्धियां हासिल की हैं। और मेरी कंपनी में भी बहुत सारे एसोसिएट, डीलर, फ्रेंचाइजी जाट हैं। जो लोग फाइनेंशियली बहुत साउंड है वो फ्रेंचाइजी शोरूम खोलते हैं, जो थोड़े से फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा साउंड नहीं है वो डीलरशिप शोरूम खोलते हैं। और जिन लोगों के पास पैसा नहीं है उसके बावजूद वो बिज़नेस करना चाहते हैं, मेहनती हैं, कर्मठ हैं, डेडिकेटेड हैं, हार्ड लर्नर हैं, वो लोग हमारे एक बिजनेस एसोसिएट पार्टनर बनके लाखों रुपए कमा रहे हैं। और अगर आप भी हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करती है, उसके एसोसिएट पार्टनर बनना चाहते हैं तो आप दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपका नाम, सारी जानकारी व्हाट्सएप के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगी। मैं आपका स्वागत करता हूं मेरी टीम में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।